Good morning children. Take out your Hindi workbook. Today we are going to do lesson number five which is Shubham Ka Gaon. ठीक है, इस पाठ के मुख्य उद्देश्य क्या है? गांव और शहर की समस्याएं एवं सुविधाओं स्पष्ट करना, कि गांव में क्या-क्या दिक्कतें हैं और शहर में क्या-क्या प्रॉब्लम्स हैं और क्या-क्या सुविधाएं हैं, उसको हमको स्पष्ट करना है। ठीक है, वही इस, इस चैप्टर का मुख्य उद्देश्य है। शुभम एक होनहार लड़का था। अपने आसपास हर चीज़ बड़े ही उत्सुकता से देखना तथा प्रत्येक के विषय में जानना चाहता। ऐसे ही किन्हीं सोच विचारों में डूबे शुभम ने डायरी में लिखने का कुछ मन बनाया। तो शुभम कैसा था बेटा? शुभम एक होनहार बच्चा था। होनहार मतलब इंटेलिजेंट था, ठीक है। और, और वो हर चीज़ पे बहुत ही ऑब्जर्व कर सकता था, हर चीज़ को बहुत ही उत्सुकता से। जब हम कोई चीज़ उत्सुकता से देखते हैं तभी हमें उसके बारे में जानने की जिज्ञासा आती है, ठीक है। अगर हम हर चीज़ का ध्यान नहीं देंगे, नीरस नहीं, तो हमें कुछ समझ ही में नहीं आएगा कोई चीज़, ठीक है। तो उसमें क्या था, वो हर चीज़ को बहुत ही ऑब्जर्व करता था, बहुत ही उत्सुकता से हर चीज़ देखता था और हर चीज़ को जानना चाहता था, ठीक है। ऐसे ही कुछ फिर उसने ऐसे कुछ सोच वो विचार कुछ कर रहा था और उसने फिर अपना कुछ लिखने के लिए अपनी डायरी उसने ओपन करी, ठीक है। फिर मेरे पिताजी जब शहर में आए थे तब उनकी उम्र मात्र दस वर्ष की थी, ठीक है। तो उसने वो फिर क्या लिखा कि जब उसके शुभम के पिताजी जब शहर आए थे तो अक्सर करके जो पहले बेटा हम लोगों के पेरेंट्स हैं तो वो लोग क्या करते हैं, पहले अक्सर करके नॉर्मली क्या होता था कि जो पुराने लोग हैं वो गांव में ही रहते थे, फिर वो लोग जॉब के लिए फिर शहर में आ गए और फिर शहर में ही वो लोग रहने लगे, ठीक है। तो मेरे पिताजी जब शहर में आए तब उनकी उम्र मात्र दस वर्ष की थी। पिताजी को ध्यान है कि वे दादाजी के साथ एक सरकारी मकान में रहते थे, ठीक है। तो शुभम अपने फादर की बात कर रहा है तो वो क्या बता रहा है कि मेरे जो शुभम के जो फादर थे वो जब शहर आए तो उनकी एज कितनी थी, दस साल की। गांव से जब उसके फादर गांव से शहर में आए तो उनकी एज दस साल की थी। और वो किसके साथ आए थे, इसके दादा दादी के साथ। इनके दादा की कहीं पे जॉब लग गई होगी शहर में, तो उनके साथ इसके फादर आए थे। दादी जी घर का सारा काम करती थी। दादाजी सुबह नौ बजे ऑफिस चले जाते थे और साय पाँच बजे के बाद घर आते थे। तो जो उसकी दादी थी वो घर का सारा काम वाम करती थी और उसके दादाजी सुबह नौ बजे ऑफिस जाते थे और फिर पाँच बजे के बाद शाम को घर आते थे। घर में ना टीवी था ना फ्रिज।
एक रेडियो था जिसमें कभी समाचार आते थे और कभी अच्छे अच्छे गाने, ठीक है। तो पहले के टाइम में क्या था ना, टीवी फ्री लोगों के पास होता ही नहीं था, ठीक है। कहीं बहुत मतलब जैसे दस बारह पंद्रह घरों के बाद किसी के पास टीवी होता था, ठीक है। और फ्रिज वगैरह भी किसी के पास नहीं होता था, इक्का दुक्का लोगों के पास होता था, क्योंकि वो सब धीरे धीरे डेवलपमेंट हो ही रहा था। तो धीरे धीरे लोगों ने, लोगों के पास पैसा आना स्टार्ट हुआ, फिर धीरे धीरे हर चीज़ का प्रोडक्शन होने लगा और धीरे धीरे लोगों के पास पैसा आया, उसको खरीदने की क्षमता आ गई, ठीक है। तो इसके भी परिवार में जो था, इसके जो दादा थे उनके घर में ना टीवी था ना फ्रिज था, केवल एक रेडियो था। और पहले बेटा जो टीवी वगैरह होता था उस पर भी जो इस समय जैसे आप देखते हैं कि कार्टून के अलग चैनल्स हैं, तो न्यूज़ के अलग चैनल, एंटरटेनमेंट के अलग चैनल है, पहले ये सब कुछ नहीं होता था, केवल एक चैनल आता था, उसमें भी ब्रेक रहता था, दिन भर उसमें भी चैनल में दिन भर प्रसारण नहीं आता था, ठीक है। और लोग, लोगों का जो मेन था एंटरटेनमेंट का जरिया वो रेडियो ही हुआ करता था, उसमें कभी-कभी गाने आते थे, फिर शाम के टाइम रात के टाइम न्यूज आती थी, मॉर्निंग के टाइम न्यूज आती थी, तो लोग रेडियो से ही काम चलाते थे। कभी अच्छे अच्छे गाने। जब कोई सगा संबंधी घर आता था तो उसे घड़े का ठंडा पानी दिया जाता था। शहर में इतना शोर, शोर शराबा नहीं था। और जब गांव से उनके घर पे कोई आता था तो उसको तब फ्रिज वगैरह तो था नहीं, तो लोग घड़े से, घड़े का ही पानी उसको दिए, उसे उनको सर्व करते थे, उनको देते थे जो भी मिलने आता था। तो उससे पहले उस टाइम में क्या था, शहर में भी जैसे आज की डेट में शहर में बहुत ज़्यादा भीड़ हो गई है, हर जगह जाम लगा रहता है, कहीं पे भी आप जाइए एकदम भीड़ भड़क्का रहता है। तो पहले इतनी ज़्यादा भीड़ भाड़ नहीं थी, ना ही इतनी गाड़ियाँ थी और ना ही बाज़ार में इतनी भीड़ होती थी। पापा को नौकरी करते करते आज 25 साल हो चुके हैं। फिर वो अपने डायरी में क्या लिख रहा है कि अब जो उसके फादर हैं वो काम करते करते कितने साल हो गए उनको, 25 साल हो गए हैं। मैं अभी पढ़ ही रहा हूँ, दादा दादी का मुझे ध्यान नहीं है। अब ये क्योंकि बहुत टाइम बीत गया है तो ये अपने दादा दादी को एकदम भूल ही गया है, ठीक है। और ये अभी अपनी पढ़ाई ही कर रहा है। यह सारी जानकारी मुझे पापा ने ही दी है। पापा बताते हैं गांव में उनके परिवार के बहुत से लोग रहते हैं। तो ये जो सारी जानकारी ये बता रहा है अपने दादा के बारे में और उसके जब फादर टेन इयर्स के थे, ये सब जानकारी शुभम को किसने दी है, उसके फादर ने ही ये सारी जानकारी उसको दी है। गांव में उनके परि पापा क्या बताते हैं, गांव में उनके परिवार के बहुत से लोग रहते हैं। वे खेती करते हैं और पशु पालते हैं, खेतों में ही सब्जियां उगाते हैं और खाते हैं। तो उसके फादर ने और क्या बता रखा है कि गांव में उसके बहुत सारे रिलेटिव्स हैं, वो रहते हैं और वो लोग क्या करते हैं, उन्होंने पशु पाल रखे हैं, गाय भैंस ये सब, उन्हीं का दूध पीते हैं और सब अपने ही गांव, अपने ही खेतों में सब्जियां बो रखे हैं, वही वही सब्जियां खाते हैं। गांव के लोग भैंस का ताज़ा और शुद्ध दूध पीते हैं। बिजली वहाँ कम आती है लेकिन गर्मी नहीं होती। तो और क्या उसके फादर ने और क्या बता रखा है कि वहाँ पे भैंस का ही, गाय भैंस का ही दूध लोग पीते हैं, ताज़ा दूध, और बिजली जो है वहाँ पे कम आती है। पहले तो गाँव में बिजली बिल्कुल नहीं थी, लेकिन अब धीरे धीरे बिजली भी गांव में भी पहुँच गई है। लेकिन बिजली आती तो है, लेकिन वहाँ पे कटौती बहुत ज़्यादा रहती है, बहुत कम समय के लिए बिजली आती है। लेकिन वहाँ पे गर्मी नहीं लगती क्योंकि जो जो वातावरण है वो काफ़ी शुद्ध है, बहुत सारे पेड़ पौधे हैं, तो इस वजह से वहाँ पे बहुत ज़्यादा गर्मी का एहसास नहीं होता है। रात को खुले आसमान के नीचे चारपाई बिछाकर सब लेट जाते हैं। कोई चांद देखता सो जाता है तो कोई टिमटिमाते तारों को। जब मन करता है हत्था चला के नल के पानी निकाला और पी लिया स्वच्छ जल। तो वहाँ पे लोग सोते कहाँ हैं, वो आस खुले आसमान के नीचे सब सो जाते हैं, चंद्रमा देख करके, एकदम नेचुरल तारे देख करके। आजकल तो लोगों के पास टाइम ही नहीं है चंद्रमा तारे ये सब देखने का भी। सब लोग अपने रूम में बैठे रहते हैं, अपना मोबाइल ले लेते हैं, बच्चे भी कंप्यूटर पे गेम्स खेलने लगते हैं, है ना। तो वहाँ पे जो गांव में क्या होता है, लोग अपने बाहरी पे सो जाते हैं और आसमान में तारे, चांद तारे देखते हुए वो सो जाते हैं। और जब उनको प्यास लगती है तो कुएं से या हैंडपम्प से पानी, जल पी लेते हैं, तो पानी पी लेते हैं। और वहाँ का जो पानी होता है वो भी एकदम अच्छा होता है। अब शहरों में क्या है, पानी की जो सप्लाई वप्लाई है वो भी सब भीड़, इतनी भीड़ भाड़ हो गई, इतनी गंदगी चारों तरफ, फैक्ट्रियाँ लग गई हैं, हर चीज़ हो गया है, तो जो पानी आता है वो भी हम लोगों को अच्छा पानी नहीं मिलता है। तो लोगों ने आरओ मशीन लगा ली है, तो आरओ मशीन से के अलग नुकसान होते हैं। लेकिन गांव में क्या है, एकदम शुद्ध पानी मिलता है, वही लोग पीते हैं। वहाँ पानी आने का इंतज़ार करना पड़ता है। अब शहर में सप्लाई का भी एक टाइम होता है। अब लोगों ने, तमाम लोगों ने बोरिंग लगा ली है तो उससे तो पानी आ जाता है, लेकिन जहाँ जहाँ सप्लाई है पाइपलाइन से, तो वहाँ पे एक टाइम में ही पानी आता है, दिन भर पानी नहीं आता है। लेकिन गांव में क्या है कि जब भी मन किया अपना कुएं से या फिर हैंडपम्प से पानी निकाल लिया। वहाँ पानी आने का इंतज़ार करना पड़ता और ना ही दूध सब्जी लेने के लिए बाज़ार जाना पड़ता है। और गांव में क्या है, दूध सब्जी भी घर ही से मिल जाती है, घर में उगी हुई सब्जियां लोग खाते हैं एकदम शुद्ध, और गाय या भैंस का अपने ही दूध, गाय भैंस का दूध निकाल के पी लेते हैं। शहर में पानी कब आता है और कब चला जाता है पता ही नहीं चलता। बिजली गुल हुई कि सारे काम बंद। और शहर में एक क्या दिक्कत है कि जैसे लाइट चली गई सारे काम बंद हो जाते हैं, जब तक फिर सब लोग लाइट का इंतजार करने लगते हैं।
बाजार का बुरा हाल है, चाहे जितना पैसा हो जाए कम पड़ता कम कम पड़ जाता है। और अगर आप मार्केट जाइए तो इतनी महंगाई हो गई है कि चाहे आप जितना भी पैसा लेके जाइए वो वो कम पड़ जाता है। गांव में लोग भले ही कम पढ़े लिखे हैं लेकिन समझदार बहुत हैं, सब बड़े छोटों का ध्यान रखते हैं। तो गांव के लोग भले ही वो लोग उनका एजुकेशन इतनी ज़्यादा ना पढ़े लिखे हों, लेकिन वो उन लोगों के पास कॉमन सेंस और समझदारी बहुत होती है और वे सब लोग छोटे बड़े सबको रिस्पेक्ट देते हैं। एक दिन पापा ने कहा, बेटा शुभम चलो गांव चले, वहीं रहेंगे। मैंने थोड़ा सोचा कि पढ़ाई का क्या होगा, लेकिन ध्यान आया गांव में एक अच्छा विद्यालय खुल गया है। ठीक है, तो एक दिन उसके फादर ने उसे क्या कहा कि बेटा आप चलो गांव चलते हैं, हो सकता है उनके फादर को शहर में धीरे धीरे करके उनको बहुत फ्रस्ट्रेट हो गया, उनको अच्छा नहीं लग रहा हो, तो उसके फादर ने क्या कहा कि अब चलो हम लोग गांव में ही रहेंगे। ठीक है, तो शुभम ने सोचा कि उसकी पढ़ाई का क्या होगा, वो यहाँ पे पढ़ रहा था, लेकिन फिर उसको ध्यान आया कि उसके गांव में भी एक अच्छा विद्यालय, अच्छा स्कूल खुल गया है। मैंने पापा से कह दिया, चलो मैं यहाँ से भी अच्छी पढ़ाई करूँगा। कल हम गांव जा रहे हैं। इस खुशी में मेरी मुझे नींद नहीं नींद मेरी नींद उड़ गई है। सुबह जल्दी उठना पड़ेगा, इसलिए सोना ज़रूरी है। अब मैं सोता हूँ, शुभ रात्रि। तो अब नेक्स्ट डे उनको वहाँ गांव जाना था, तो वो जो शुभम है वो बहुत ही एक्साइटेड है, ठीक है, बहुत ही उत्सुक है। और वो अब वो सोने जा रहा है, अब उसकी नींद उसे आ नहीं रही, लेकिन वो सोने जा रहा है, क्योंकि सोने इसलिए जा रहा है क्योंकि फिर सुबह नींद नहीं पूरी होगी तो सुबह फिर जल्दी उठना है और फिर गांव के लिए निकलना है। फिर उसने शुभ रात्रि सबको बोल दिया। ठीक है, तो ये आपका बहुत ही एक अच्छा सा चैप्टर था जिसमें गांव के बारे में और शहर के बारे में बताया गया था। ठीक है, अब हम आते हैं कठिन शब्द। कठिन शब्द क्या है? ऑफिस, संबंधी, शुभ रात्रि, विद्यालय और स्वच्छ। तो ये बेटा आप चैप्टर करके ये लेसन, ये एक्सरसाइज लिखने करने के बाद ये कठिन शब्द की हेडिंग डालिएगा और ये सारे शब्द आप लिख लेंगे। ठीक है, अब हम आते हैं शब्दार्थ। ये सब शब्दार्थ जो है इनको अच्छे से लर्न कर लीजिएगा। सादगी, सीधा साधा जीवन, ठीक है, सादगी भरा यानी कि सीधा साधा जीवन। फिर सगा, अपने परिवार का, सगा संबंधी मतलब अपने परिवार का, जिसे हम कहते हैं रिलेटिव। फिर स्वच्छ यानी कि साफ पवित्र। फिर संबंधी रिश्तेदार।
फिर उम्र, उम्र का मतलब होता है आयु, नींद उड़ना, नींद ना आना। फिर हत्ता, हैंडपंप का हैंडल, हत्ता मतलब किसी भी चीज़ का हैंडल। तो यहाँ लेकिन चैप्टर में हत्थे का क्या मतलब है, हैंडपंप का हैंडल, क्योंकि यहाँ हैंडपंप की बात की जा रही है ना। फिर होनहार, होनहार मतलब बुद्धिमान या फिर लायक, ठीक है। अब हम आते हैं प्रश्नमाला पे, एक्सरसाइज पे इसके आते हैं मौखिक प्रश्न, ये आपको ओरली इनके आपको आंसर देने हैं, ठीक है। तो इसमें फर्स्ट देखिए, शहरों में पहले के मुकाबले क्या अंतर आ गया है। तो शहरों में बेटा पहले में जब शहर में हम लोगों के टाइम में क्या था, इतनी भीड़ भाड़ नहीं थी, इतनी गाड़ियाँ नहीं थी, ठीक है, तो हर चीज़ अच्छे से मैनेज होता था। लेकिन अब क्या है, भीड़ भाड़, सुविधाएँ तो बढ़ गई हैं, लेकिन भीड़ भाड़ के बहुत ज़्यादा बढ़ जाने से बहुत ज़्यादा दिक्कतें का भी सामना लोगों को करना पड़ता है, ठीक है। फिर सेकंड प्रश्न है, गांव के लोग बिजली की समस्या क्यों नहीं मानते हैं। गांव के लोगों को बिजली की समस्या बेटा इसलिए नहीं होती क्योंकि वहाँ का वातावरण शुद्ध है और इसलिए उनको ज़्यादा गर्मी नहीं रहती, और जैसे ही अंधेरा होता है वो लोग सो जाते हैं और फिर सुबह मॉर्निंग में एकदम जल्दी उठ जाते हैं भोर में ही, तो इसलिए उनको बिजली की, बिजली से सब, बिजली की समस्या नहीं होती है। अब जैसे यहाँ पे क्या शहरों में लोग ग्यारह बजे बारह बजे तक जगते रहते हैं, वहाँ क्या है जैसे अंधेरा हुआ आठ साढ़े आठ बजे वो लोग खा पी करके सो जाते हैं और फिर सुबह चार ही बजे उठ जाते हैं। फिर थर्ड प्रश्न है आपका, शुभम के दादाजी कहाँ रहते थे। तो शुभम के दादाजी पहले तो गांव में रहते थे, फिर वो लोग शहर में आके रहने लगे थे, ठीक है। उसके बाद बेटा आपका नेक्स्ट प्रश्न है, शुभम बाद में गांव जाने के लिए क्यों तैयार हो गया। शुभम गांव जाने के लिए, गांव के जब उसने दोनों चीज़ को कंपेयर किया शहर और गांव, तो उसको गांव उसे ज़्यादा अच्छा लगा और गांव में उसके एक अच्छा विद्यालय भी खुल गया था, इसलिए वो गांव जाने के लिए तैयार हो गया, ठीक है। अब हम आते हैं लिखित प्रश्न पे, शुभम कैसा बालक था। तो इसका आंसर हो जाएगा शुभम एक होनहार बालक था। फिर नेक्स्ट प्रश्न देखिए, शुभम अप, अपनी आगे की पढ़ाई के लिए कहाँ गया। तो इसका उत्तर है शुभम अपनी आगे की पढ़ाई के लिए गांव गया, ठीक है। फिर आपका थर्ड प्रश्न है, गांव का लोगों का व्यवहार कैसा होता है। तो इसमें आंसर हो जाएगा गांव के लोग बहुत समझदार होते हैं और छोटे बड़ों बड़े सबका ध्यान रखते हैं, ठीक है। अब हम नेक्स्ट प्रश्न पे आते हैं, एक्सरसाइज गा पे सही उत्तर पे टिक का निशान लगाइए। तो उसमें फर्स्ट देखिए, शुभम ने अपनी डायरी में किसकी चर्चा की है। तो उसने गांव की चर्चा की है, शहर की चर्चा की है कि दोनों की। तो उसने अपनी डायरी में किसकी चर्चा की, उसने दोनों की, अपनी डायरी में दोनों की चर्चा की है, तो दोनों की पे आप टिक लगा देंगे।
फिर नेक्स्ट है आपका, गांव जाने के नाम से शुभम की क्या प्रतिक्रिया थी? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, खुशी के मारे नींद उड़ गई, उदास हो गया या सोचने लगा। तो इसमें इसमें क्या है, हमने क्या पढ़ा कि उसकी खुशी के मारे उसकी नींद उड़ गई, ठीक है, तो इस पर आप टिक लगा देंगे। फिर थर्ड है, गांव का जीवन शहरों की अपेक्षा कैसा है? भीड़ भाड़ वाला, सादगी भरा या प्रदूषित? तो गांव का जीवन कैसा, सादगी भरा है, सादा जीवन है, ठीक है। अब हम नेक्स्ट एक्सरसाइज पे आते हैं, एक्सरसाइज घा, सत्य अथवा असत्य लिखिए। फिर शुभम ने अपनी डायरी में गांव और शहर की चर्चा की है, तो ये बात सही है। शुभम ने क्या किया, गांव के बारे में भी बताया है और शहर के बारे में भी बताया है, तो यहाँ पे आप सत्य लिख देंगे, ठीक है। फिर नेक्स्ट देखिए, शहर में बहुत शांति है, तो ये बात सही नहीं है। शांति क्या है, शांति गांव में, शहर में तो बहुत ज़्यादा भीड़ भड़क्का है और बहुत ज़्यादा किसी को सुकून नहीं है, सब दौड़ भाग में लगे रहते हैं, ठीक है, तो इसमें आप असत्य लिख देंगे। फिर थर्ड है, शहर में गांव से अधिक सहायता करने वाले लोग रहते हैं, तो ये बात भी सही नहीं है, गांव में लोग ज़्यादा एक दूसरे की सहायता करते हैं, ठीक है, तो इसे भी आप असत्य कर देंगे। फिर फोर्थ है, शुभम का मन गांव जाने का है, तो ये बात सही है, शुभम का मन गांव जाने का हो गया था ना, तो इसमें आप सत्य लिख देंगे। अब हम आते हैं भाषा ज्ञान पे। नीचे कुछ शब्द युग्म आपस में मिल गए हैं, उन्हें सही जगह पर लिखिए। तो बेटा आप पहले तो यह है कि शब्द युग्म क्या होता है, जैसे आप कई बार दो शब्दों को एक साथ यूज करते हैं, जैसे भीड़ भाड़, दिन रात, ठीक है, या फिर धीरे धीरे, या चाय वाय, चमक दमक। तो ये इन ये सब ऐसे वर्ड्स होते हैं जिनमें हम लोग दो शब्दों को एक साथ यूज करते हैं, उन्हीं को हम लोग शब्द शब्द युग्म कहते हैं, ठीक है। उसमें जो दूसरा वर्ड होता है उसका दूसरा अर्थ भी हो सकता है, सेम अर्थ भी हो सकता है, ठीक है। तो इस इसमें क्या है, इस एक्सरसाइज में जो वो वर्ड्स हैं वो मिक्स कर गए हैं, जैसे भीड़ दमक हो गया है, तो भीड़ को आपको किसके साथ ऐड कर देना, देखिए यहाँ पे भाड़ लिखा है, तो भीड़ भाड़, ठीक है, इसको आप ऐड कर देंगे। तो ऐसे हमने बेटा यहाँ पे देखिए लिख दिया है, तो भीड़ भाड़, फिर अलग अलग, ठीक। तो इसमें बेटा सेम भी हो सकते हैं, जो शब्द युग्म होते हैं तो उसमें जैसे धीरे धीरे वो आप साथ लिखेंगे, अलग अलग वो भी साथ में आ जाता है, ठीक है। तो अलग अलग, फिर काम काज, फिर फल फूल, चाय वाय, दिन रात, चमक दमक, रोटी वोटी, फिर सगा संबंधी, फिर बड़े बड़े, फिर खाना वाना, रोटी बोटी, ठीक है। तो ये सब आपके क्या हैं, शब्द युग्म है। तो इसमें बेटा कई बार जो शब्द युग्म में जो दोनों शब्द होते हैं उनमें एक कई बार क्या होता है, जो उसमें सेकंड वर्ड है उसमें उसका कोई भी मीनिंग नहीं होता। जैसे रोटी वोटी, तो वोटी का कोई मीनिंग नहीं हुआ, चाय वाय, वाय का कोई मीनिंग नहीं हुआ, ठीक है बेटा। तो ये आप लिख लीजिएगा।
अब हम नेक्स्ट एक्सरसाइज पे आते हैं। एक्सरसाइज खा, इन वाक्यों में सही सर्वनाम शब्द चुनकर लिखिए। तो बेटा पहले सर्वनाम क्या होते हैं? जो शब्द संज्ञा के स्थान पर हम लोग यूज करते हैं, जिनका हम लोग संज्ञा के स्थान पर उपयोग करते हैं, उनको हम लोग सर्वनाम कहते हैं। तो हम ये उपयोग करते क्यों हैं? ताकि हम लोगों को बार-बार संज्ञा, संज्ञा को, को बार-बार रिपीट ना करना पड़े, ठीक है, बार-बार हमें संज्ञा का इस्तेमाल ना करना पड़े, इसलिए हम लोग सर्वनाम का यूज करते हैं। जैसे हम कहें कि रमेश खेल रहा है, रमेश एक अच्छा लड़का है, तो उसको हम लोग कैसे कह देंगे? रमेश खेल रहा है, वह एक अच्छा लड़का है, तो वह क्या हो गया? वह सर्वनाम हो गया, ठीक है। तो इसमें आपको सही सर्वनाम शब्द सुनना है कि मतलब आपको यहाँ पे जो सही वर्ड, सही सर्वनाम, इसमें कुछ सर्वनाम दिए हैं, सही जो सर्वनाम होगा वो आपको यहाँ पे लिखना है। तो जैसे फर्स्ट है आपका, जल्दी से बैग उठाया, तो मैं, मेरा, उसने, तो इसमें कौन सा सही वर्ड आ जाएगा? उसने। उसने जल्दी से बैग उठाया, तो सही सर्वनाम कौन सा होगा यहाँ पे आप लिख देंगे उसने, ठीक है। फिर सेकंड है, दादाजी गांव में रहते हैं, तो उसमें कौन सा सर्वनाम आ जाएगा? मेरे, ठीक है, मेरे दादा। अब मेरा दादा नहीं होगा, उसने दादा नहीं होगा, कौन सा सही होगा सर्वनाम? मेरे दादाजी गांव में रहते हैं। फिर थर्ड देखिए, अब स्वयं को अकेला ना समझे, इसमें कौन सा आ जाएगा? हाँ हाँ, इसमें कौन सा सही सर्वनाम रहेगा? तुम। तुम अब स्वयं को अकेला ना समझो, ठीक है, तो यहाँ पे तुम का हम लोग यूज करेंगे। फिर फोर्थ है, माँ की दी हुई हिदायतें याद आ गईं। फिर इसमें कौन सा सही सर्वनाम हो जाएगा? तुम्हारे। तुम्हारी, तुम्हारे माँ की दी हुई हिदायतें याद आ गईं, जो उन्होंने बात बताई थी, ठीक है, वो हमें याद आ गई। अब हम गा एक्सरसाइज पे आते हैं, दिए गए शब्दों के वचन बदलिए, ठीक है बेटा, ये हमने जो सर्वनाम वाला ही सारा हमने इसमें लिख भी दिया है, ठीक है, ये उसने, मेरे, तुम, तुम्हारे, ठीक है। अब हमको क्या करना है, कुछ आपको शब्द दिए गए हैं उनका आपको वचन बदलना है। वचन मतलब एक वचन में है तो उसको बहुवचन में आपको कर देना है, सिंगुलर प्लूरल, ठीक है। तो सब्जी, सब्जी का क्या हो जाएगा? सब्जियां। फिर रात का क्या हो जाएगा? रातें। गर्मी का क्या हो जाएगा? गर्मियों। फिर आँख का क्या हो जाएगा? आँखें। फिर छुट्टी का क्या हो जाएगा? छुट्टियां। फिर सड़क का क्या हो जाएगा? सड़कों। फिर पोटली का क्या हो जाएगा? पोटलियां। फिर भैंस का क्या हो जाएगा? भैंसों, ठीक है। तो ये हमने क्या किया, इसका हमने वचन चेंज कर दिया, एक वचन से बहुवचन में कन्वर्ट कर दिया।
अब हम नेक्स्ट एक्सरसाइज पे आते हैं, वो है आपका लिखित बोध। शहरों में रहते हुए आपको किन समस्याओं का सामना करना पड़ता है उनके बारे में लिखिए। तो आपको जैसे हम लोग शहर में रहते हैं तो वहाँ पे हम शहर में हम लोगों को क्या डिफ़िकल्टी, ज़्यादातर जो बच्चे आप लोग भी बेटा अपने गांव भी जाते होंगे, गांव देखा भी होगा, तो उसको आपको बताना है कि शहर में क्या-क्या डिफ़िकल्टी लोगों को फेस करनी पड़ती है। तो उसका देखिए हमने यहाँ पे लिखा है, शहरों में बहुत भीड़ हो गई है, हर जगह दौड़ भाग लगी रहती है, किसी के पास जरा सा भी सुकून नहीं है। शहर में व्यक्ति का जीवन एक यंत्र की तरह हो गया है। एक यंत्र की तरह हो गया कि एक मशीन की तरह, मतलब सुबह उठ रहा है, ऑफिस जा रहा है, फिर शाम को आ रहा है, फिर नेक्स्ट डे फिर वही काम कर रहा है, तो एक मशीन की तरह आदमी का जीवन बन गया है। खाने पीने का सामान भी शुद्ध नहीं मिलता और वातावरण भी प्रदूषित है। हम लोग खाने के लिए कोई भी सामान जाते हैं, दूध भी पैकेट वाला आ रहा है, हर चीज़ में मिलावट हो गई है, ठीक है, तो कोई भी सामान ठीक से नहीं मिलता। और हम लोगों का जो एयर की क्वालिटी है, चारों तरफ पेड़ की कटाई हो गई है, कहीं हर जगह प्रदूषण, कूड़ा करकट यही सब फैल गया है, ठीक है, तो जो वातावरण है वो भी एकदम प्रदूषित हो गया है। अब बेटा आपकी नेक्स्ट एक्सरसाइज है रचनात्मक गतिविधि। चित्र देख के अपने अपने शब्दों में वर्णन कीजिए। तो देखिए बेटा एक ये चित्र है, तो ये गांव का कुआं बना हुआ है, घर बने हुए हैं सादे से, तो इसके बारे में आपको कुछ लाइंस लिखनी है। तो इसमें देखिए बेटा हमने लिखा है गांव का वातावरण, तो गांव का वातावरण बहुत अच्छा होता है, पीने के लिए कुएं का स्वच्छ पानी होता है और खाने के लिए शुद्ध भोजन होता है। तो गांव में क्या है, हमें खाने के लिए भी शुद्ध भोजन मिलता है और पीने के लिए भी स्वच्छ जल मिलता है। गांव की हवा भी साफ होती है और लोगों में शांति एवं सुकून रहता है। और गांव की जो हवा है वो भी साफ होती है क्योंकि वहाँ पे इतनी गाड़ी मोटर नहीं है, खूब सारे पेड़ पौधे हैं, ठीक है, तो वहाँ की जो गांव की हवा है वो भी साफ होती है और वो लोगों में सुकून रहता है, ठीक है, जित-, जितना उनके पास होता है उससे लोग सेटिस्फाइड रहते हैं, बहुत ज़्यादा दौड़ भाग नहीं रहती है, ठीक है बेटा। तो ये दोनों ही एक्सरसाइज बेटा, ये तो आप हमारा लिख लीजिएगा या अपने से भी कुछ मिला के जोड़ के लिख लीजिएगा। ओके बेटा, तो ये पूरी एक्सरसाइज आप लोग अपने फेयर कॉपी में कर लीजिएगा और उसके बाद जो कठिन शब्द दिए गए हैं उनको भी उसमें आप कर लीजिएगा। इसके एक्सरसाइज करने के बाद उसको कठिन शब्द की हेडिंग डाल के उसको लिख लीजिएगा। और बेटा जो, जो बेटा जैसे सर्वनाम वगैरह वाला जो है उसमें आप क्या कीजिए, पूरा सेंटेंस लिखिएगा, सर सेंटेंस लिख करके फिर जहाँ पे वो आया है फिल इन the blanks वहाँ पे आप वो सब लिखिएगा, ठीक है। ओके बेटा, बाय, टेक केयर।